Hello friends, hope everyone is safe and fine. तो हम लोग अपना कंटिन्यू करते हुए सीरीज आज हम लोग डिस्कस करेंगे precision medicine के बारे में। तो आप लोगों ने जनरली दो टर्म सुने होंगे,
precision medicine और personalised medicine के बारे में। पर क्या आपको इन दोनों के बीच का डिफरेंस पता है? अगर नहीं तो कोई बात नहीं, आज हम लोग इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे।
तो यहाँ पे जो आप ग्राफ देख रहे हैं ये गूगल ट्रेंड या फिर गूगल सर्च है precision medicine और personalised medicine का 2005 से लेके 2019 तक। तो इस बीच आप देखेंगे कि दोनों ट्रेंड में ऊपर नीचे हुआ है। तो पहला जो यहाँ पे ये येलो कलर का जो आप देख रहे हैं लाइन, ये डोनेट करता है personalised medicine टर्म कितनी बार गूगल पे सर्च किया गया है। वहीं सेम ये जो आप ऑरेंज कलर का देख रहे हैं ये है precision medicine के बारे में। 2005 से लेकर 2020 तक precision medicine कितनी बार गूगल पे सर्च किया गया है ऑल ओवर वर्ल्ड। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे personalised medicine जो है वो काफ़ी हाई पे था, पर वो धीरे धीरे वो लो हो रहा है as compare to precision medicine जो 2005 में जहाँ कम सर्च हुआ करता था वहीं अब भी ओवरटेक कर लिया personalised medicine को। तो ऐसा क्या हुआ है? तो ऐसा सीन का 2015 के आसपास यहाँ पे जो बराक ओबामा ने एक इनिशिएटिव चालू किया था, precision medicine इनिशिएटिव, जिसके थ्रू precision medicine को और बढ़ावा देने के लिए और उसको और रिसर्च करने के लिए कुछ फंड दिए गए थे। तो आइए अब देखते हैं दोनों में डिफरेंस क्या है और कैसे काम करती है। तो इस स्लाइड में हम देखेंगे कि precision medicine में कौन-कौन से टेक्नोलॉजी या टूल्स यूज होते हैं इसको एक बेहतर ट्रीटमेंट ऑप्शन बनाने के लिए। पर उससे पहले जैसे मैं बोल रहा था precision medicine और personalised medicine के बारे में, इन दोनों में थोड़ा नैरो फ़र्क है। क्या है कि personalised medicine मतलब अगर किसी एक बंदे को अगर आप मेडिसिन दे रहे हैं, ठीक है, तो उसको personalised medicine कहा जाता था कि अगर सिर्फ वो मेडिसिन सिर्फ इस बंदे के लिए ही बनी हो और वो दूसरे पे काम ना करे। तो इसमें क्या है कि इसमें पहली बात कॉस्ट, एक बंदे के मेडिसिन बनाने के लिए कॉस्ट है, कुछ कार्टी थेरेपीज ये सब भी आजकल आ गई हैं, पर इसका, इसके लिए बहुत एडवांस टेक्निक चाहिए कि वो सिर्फ इस पे काम करे और किसी और पे वो काम ना करे। तो ये एक personalised medicine का टर्म, personalised medicine टर्म ऐसे डोनेट करते थे। वहीं precision medicine मतलब क्या है कि वो एक पूल बना देता है लोगों का। जैसे कि फॉर एग्जांपल स्लाइड में देखते हैं, ये यहाँ पे क्या है कि लोगों को डिवाइड कर लिया गया है अलग-अलग ट्रेड पे। कुछ फॉर एग्जांपल ये इस पे देखिए, यहाँ पे जो ब्लू कलर के हैं वो एक ट्रेड या एक ग्रुप हो गया, ग्रीन एक हो गए। तो precision medicine ऐसे काम करती है कि ये वो ड्रग इस पूरे ग्रुप पे काम करेगी, ना कि किसी एक सिंगल व्यक्ति पे या सिंगल इंडिविजुअल पे। और इंडिविजुअलाइज्ड मेडिसिन या फिर personalised medicine का कॉन्सेप्ट ये था कि वो पर पर्सन पे काम करेगी। तो दोनों का कभी कहीं ओवरलैप होता है, कहीं इसी को कहते हैं। तो इस टाइप के कुछ वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगी जानकारी, तो मैं सोचा आपको बता दूं।
तो यहाँ मतलब क्लियर है, personalised medicine मतलब किसी एक बंदे के लिए और precision medicine मतलब एक किसी पर्टिकुलर ट्रेड और किसी एक फॉर एग्जांपल ब्लड ग्रुप पे ले, ले ब्लड ग्रुप लेके लोगों को एक ग्रुप में कर लिया गया तो वो सिर्फ उस ग्रुप पे वो मेडिसिन एप्लीकेबल होगी, तो वो होता है precision medicine. आइए अब देखते हैं कि कौन-कौन से टूल्स यूज़ होते हैं। तो आ, पहले तो इसमें जीनोमिक्स का होना ज़रूरी है, डेमोग्राफिक्स, इंडिविजुअल के प्रेफरेंसेस और ग्रुप की प्रेफरेंसेस क्या है, फिजियोलॉजी कैसी है और अदर बायोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स पर्सन के बिहेवियर, इन्वायरमेंट, डिजीज सबसे ठीक है। ये ये precision medicine टूल में यूज़ करते हैं। इसके लिए हमें सुपर कंप्यूटर्स यूज होते हैं, एआई या फिर मशीन लर्निंग। साथ ही साथ नेक्स्ट जनरेशन जीनोम सीक्वेंसिंग जब आएगी तो उससे क्या होगा कि जीनोम की सीक्वेंसिंग बहुत ईजी हो जाएगी। तो आपका जीनोम जो है वो अभी सीक्वेंस होने का प्राइस काफ़ी रिड्यूस हो गया है। पहले मिलियन डॉलर्स लगते थे, अब शायद वन थाउजेंड डॉलर्स में आप अपना जीनोम पूरा सीक्वेंस कर सकते हैं। तो आ, तो उससे क्या होगा कि ये जो जीनोमिक्स वाला पार्ट है वो उसके अंदर आ जाएगा। तो अब बच्चा पैदा हुआ, बच्चा पैदा हुआ और उसके सेल्स को लिए उसका जीन स्कैन कर लिया, इवन पैदा होने से पहले ही कर सकते हैं। तो उससे पता लग जाएगा कि उसका कौन-कौन सी डिजीज़ के लिए वो सब्सिटेबल है, डिजीज़ सब्सिटेबिलिटी उससे पता चल जाएगा, ठीक है। तो उसके जीन में ऐसा कोई म्यूटेशन है पर्टिकुलर जो वो फ्यूचर में जाके वो बीमारी कॉज कर सके, तो वो आइडेंटिफाई कर लेंगे। दूसरा डेमोग्राफी, किस रीजन से आया है, सोशल इकोनॉमिक स्टेटस क्या है, वो सब इसमें कवर होगा। तो ये भी ध्यान रखेंगे जब हम precision medicine बनाते हैं। थर्ड आता है प्रेफरेंसेस। मैं इसके बारे में डिटेल नहीं बताऊंगा, ये सब बस टूल्स है, आपको पता होगा प्रेफरेंसेस पर उस पर्टिकुलर ग्रुप का प्रेफरेंसेस क्या है। फॉर एग्जांपल वो कौन सा मेडिसिन लेना चाहेगा या उसकी डाइट कैसी है, ठीक है, फिजियोलॉजी उसकी कैसी है और उसके आगे अदर बायोलॉजिकल प्रैक्टिस कैसा है, ट्रेड क्या है, कौन से जीन म्यूटेट है, कौन सी नहीं है, मेल है फीमेल है, बाकी सारे कैरेक्टर्स, बिहेवियर कैसा है, स्मोकिंग नो स्मोकिंग बिहेवियर है, और भी चीज़ें, इन्वायरमेंट कैसा है, कोल्ड में रहता है, हॉट में रहता है, या फिर वहाँ के पॉल्यूशन इंडेक्स क्या है। तो वो सब चीज़ें हम सब कुछ लेके एक precision medicine टूल बनाएंगे जिसमें हम लोग कैटेगराइज करेंगे पर्टिकुलर बंदे को, ठीक है। अब इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे ये हो सकता है precision medicine टूल से हम डिजीज़ ससेप्टिबिलिटी पता कर सकते हैं कि अगर वो पर्टिकुलर उसका ट्रेड है, उसका डेमोग्राफी ये है और वो पर्टिकुलर इसका बिहेवियर स्मोकिंग है, तो हो सकता है उसको कोई एक एक्स डिजीज़ होने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो ऐसा बच्चा पैदा होने से पहले ही हम पता कर सकते हैं कि उसका क्या है। सेकेंड, डायग्नोसिस में हेल्प करेंगे, ठीक है। डायग्नोसिस में मैं जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर कोई डिजीज़ म्यूटेट, उसको कुछ बीमारी है और उसके अंदर कोई जीन म्यूटेशन हो गया है, तो हम लिंक कर सकते हैं, तो डायग्नोसिस में हेल्प होगा।
और किसी डिजीज़ की प्रोग्नोसिस में भी हेल्प कर सकता है। प्रोग्नोसिस मतलब किसी डिजीज़ की होने की संभावना और प्रोबेबिलिटी क्या है कि वो डिजीज़ होगी, ठीक है। तो अगर आपके पास जीनोमिक डाटा है, प्रेफरेंसेस है, फिजियोलॉजी, बायोलॉजिकल, तो वही मैं कह रहा था कि इससे सब्सिडिबिलिटी वैसे प्रोग्नोसिस में पता चलेगा उसका डिजीज़ हो सकती है। और ध्यान रखिए, ये डेटा सिर्फ हमको किसी एक ही पर्सन के पास से नहीं है, ऐसे लाखों लोग हैं जिनके, जिनका डेटा हमारे सुपर कंप्यूटर या फिर हमारे डेटाबेस में सेव होगा। तो हम लोग उनके ट्रेट से, उनके ट्रेंड से भी पता कर सकते हैं कि हो सकता है अगर फॉर एग्जांपल एक्स का ये ट्रेट था, ये प्रेफरेंसेस था और वाई का भी वैसे सिमिलर है, तो जो एक्स को बीमारी हुई है वो वाई को भी होने के चांसेस होंगे। तो इसमें भी हमारा precision medicine टूल हेल्प करेगा प्रोग्नोसिस में। नेक्स्ट होगा उसको यूज़ कर सके ट्रीटमेंट रिस्पॉन्स में। अगर हम लोग कोई ड्रग दे रहे हैं, ठीक है, अगर उसका, उसका जीनोमिक्स कैसा है, उसका डेमोग्राफिक कैसा है, तो precision medicine इस पे ज़्यादा फोकस्ड है थोड़ा ट्रीटमेंट रिस्पॉन्स के लिए। तो उसका हम लोग एग्जांपल भी देखेंगे Herceptin. तो इसमें क्या आप ग्रुप में डिवाइड कर लिए हैं पॉपुलेशन को, तब एक पॉपुलेशन पे एक पर्टिकुलर टाइप का ट्रीटमेंट देंगे, तो इससे ट्रीटमेंट से वो बंदा सही होने का और ट्रीटमेंट सक्सेस होने का चांसेस बहुत हाई हो जाते हैं, precision medicine टूल यूज़ करते हैं तो। तो ये सारे फ़ायदे हैं precision medicine. तो अब देखेंगे हम कि precision medicine की नीड क्या पड़ी। हमारे पास वैसे ही दवाइयाँ हैं and we are treating people, तो precision medicine, precision medicine की नीड कैसे अराइज हुई? तो प्रॉब्लम क्या है कि जो हम लोग अभी तक दवा है हमारे पास, फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल अगर एंटी डिप्रेसेंट की दवा है सिटालोप्राम, तो वो सारे एंटी, एंटी डिप्रेसेंट पेशेंट को हम लोग देते हैं, तो वो किसी में इफेक्टिव होगी, किसी में इनफेक्टिव होगी, डिपेंड ऑन ट्राइड्स। तो वही फॉर एग्जांपल 38% जो एंटी डिप्रेसेंट ड्रग होती हैं वो अपने पेशेंट्स में इनएक्ट इनफेक्टिव रहती हैं या फिर उनसे रिलीफ नहीं मिलता है। वहीं अर्थराइटिस का 50% है और कैंसर्स में तो ये 75% तक है। तो इसलिए हमें precision medicine की तरफ जा रहे हैं कि इस पर्टिकुलर ट्रेट पे या किसी पर्टिकुलर जीनोटाइप को लेके हम लोग पेशेंट्स का सेग्रीगेशन कर देंगे और वो पर्टिकुलर ड्रग उस पर्टिकुलर सेगमेंट ऑफ पेशेंट में ही इफेक्टिव होगी, जिससे ट्रीटमेंट का भी फ़ायदा पेशेंट को ज़्यादा मिलेगा, जल्दी रिकवर होगा, पेशेंट को सॉरी डॉक्टर को भी डिसीजन लेने में आसानी होगी। तो इसलिए हम लोग precision medicine के तरफ मूव कर रहे हैं। आइए अभी जैसे मैंने आपको बोला था सोल्यूशन, वही पहले क्या था कि अगर एक सिम्टम है और एक डिजीज़ स्टेट है, ठीक है, एक पेशेंट ग्रुप है और वन <clears throat> वन पेशेंट ग्रुप है और वही ट्रीटमेंट सारे को दिया जा रहा है। यही ड्रग अगर आपको फॉर एग्जांपल एंटी डिप्रेसेंट है तो आपको डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस पे दवा देगा, सिटालोप्राम हो गया या फिर कोई और एंटी डिप्रेसेंट ड्रग हो गई। पर ऐसा कोई उसके अलावा ऐसा कुछ नहीं कि एक एक्स वो ए, इन ग्रुप में बांट दे और एक पर्टिकुलर को उस पर्टिकुलर ट्रेड वाला ही ड्रग दे। जबकि वही
वही आज हम लोग precision medicine में क्या करते हैं कि पेशेंट्स को यहाँ पे देखिए किसी एक पर्टिकुलर ट्रायड ट्रायड में फॉर एग्जांपल ब्लड ग्रुप के बेसिस पे बांट देते हैं, for example A, A B O ऐसे करके। तो उस पर्टिकुलर <clears throat> ग्रुप और ट्रेड में वो पर्टिकुलर ड्रग ज़्यादा effective होगी तो उसको हम वही ड्रग देंगे। तो यहाँ पे क्या सिम्टम तो एक होगा, डिजीज स्टेट एट होगा, पर different patient, patient subtypes identified with CDx. CDx मतलब कॉम्प्लीमेंट्री डायग्नोसिस। तो यहाँ पे क्या होता है कि कॉम्प्लीमेंट्री डायग्नोसिस मतलब अगर आपको फॉर एग्जांपल आपको सॉरी किसी पेशेंट को कैंसर है, ठीक है, ल्यूकेमिया है, तो कौन सा टाइप का ल्यूकेमिया है, तो उसके सब टाइप कई सारे होंगे, तो उस हिसाब से मेडिसिन चूज़ करेंगे। तो यहाँ पे वैसे करेंगे। तो सिम्टम्स एक ही, डिजीज स्टेट है एक ही है, पर उसको सब डिवाइड कर लेते हैं कई सारे आ, कई सारे सब डिजीज़ में। फिर उस हिसाब से हम लोग वहाँ पे drug specific target therapies use करते हैं। तो इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। ये जो मैं आपको वहाँ समझाया था वो पहले वही स्लाइड में वही कि सबको अलग अलग डिवाइड कर लिया सबका, फिर उस हिसाब से अलग अलग ट्रीटमेंट देंगे based on their physiology, trade और एनवायरमेंटल फैक्टर्स। तो ये बस उसका सेग्रीगेशन है। यहाँ पे पहले था कि सेम ट्रीटमेंट सारे लोगों को मिलता था, अब होगा कि सबका अलग अलग ड्रग होगा अलग अलग ग्रुप के लिए। तो इसका एक एग्जांपल है Herceptin. Herceptin जो होता है breast cancer में यूज करते हैं, तो ये भी एक ब्लॉकबस्टर ड्रग है। तो पर Herceptin हर किसी हर हर जो जिसको भी breast cancer है सबको नहीं देते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं किसी को breast cancer है उसका Herceptin रिकमेंड करते हैं, ये उन्हीं उन्हीं को देते हैं जिन जो हर टू पॉजिटिव होते हैं, हर HER two receptor HER two receptor जिनके मेमेलियन सेल्स में ब्रेस्ट सॉरी कैंसर सेल्स में ज़्यादा पाया जाता है, हर टू हर टू पॉजिटिव होते हैं, उन्हीं को देते हैं। तो इस वजह से फॉर एग्जांपल अब इसी स्लाइड में आता है ये, फॉर एग्जांपल मुझे ग्रुप ऑफ कैंसर पेशेंट्स हैं, ठीक है, सबको सबको breast cancer है, तो यहाँ पे यहाँ पे टेस्ट हुआ, इनको ये हर ये नेगेटिव निकले Herceptin, ठीक है, ये Herceptin पॉजिटिव हैं, ठीक है, ये भी Herceptin नेगेटिव, ये भी Herceptin नेगेटिव, ठीक। तो अब यहाँ पे हम कौन सा पेशेंट चूज़ करेंगे आप ही बताइए। करेक्ट, यहाँ पे हम लोग ये बी वाले और यू और ये ब्लू वाले को चूज़ करेंगे फॉर Herceptin ड्रग, क्योंकि ये हर टू पॉजिटिव है। तो ये ड्रग इन पे, ये Herceptin ड्रग इन पे ज़्यादा effective होगी एज़ कंपेयर टू डोज। तो यहाँ पे हम लोगों ने ट्रीटमेंट एफिकेसी बढ़ा ली। तो ऐसे ही precision medicine यूज़ करता है। ये एक normal breast breast cancer cell है, जहाँ पे ये हर टू रिसेप्टर्स हैं, ठीक है, और यहाँ पे ये abnormal HER two HER two breast cancer cell है, जहाँ पे हर टू रिसेप्टर्स काफ़ी काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा सेल्स सरफेस पे प्रेजेंट है, तो उस पर हम लोग Herceptin यूज़ करेंगे।
तो समराइज़ करने के लिए मैं इतना कहना चाहूँगा कि जैसे आजकल क्या हो रहा है कि आजकल क्या होता है कि सारे अगर आपको एक टाइप की बीमारी है तो उसके लिए एक ही दवा होगी, पर फ्यूचर में क्या होगा आप समझिए कि बीमारियों के भी बीमारी के टाइप आ जाएंगे, तो उस बेसिस पे इंडिविजुअल्स को सबको ग्रुप करेंगे, तो ग्रुप करने के बाद फिर उनका ट्रीटमेंट उस हिसाब से चलेगा, तो ज़्यादा effective होगा, कॉस्ट सेविंग होगा और भी कई सारे बेनिफिट होंगे। प्लस यहाँ पे बच्चे के जन्म होने से पहले बच्चा जब छोटा था तभी उसके जीनोमिक्स जीनोमिक्स की स्टडी से पता कर लेंगे कि वो किस किस डिजीज़ के लिए सब्सिटेबल हो सकता है, तो उसको उससे बचाएंगे। फॉर एग्जांपल अगर ट्रेड एक्स जो है इंसुलिन से लिंक है तो डायबिटीज़ का डायबिटीज़ का ख़तरा बढ़ जाएगा, तो उसको उस, उसको ऐसे हेल्दी लाइफ स्टाइल देंगे कि उसको डायबिटीज़ ना हो। तो होपफुली आपको ये टॉपिक अच्छा लगा हो। तो ऐसे ही और टॉपिक के लिए हमारे channel को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइए कि आप और किसके बारे में जानना पसंद करेंगे। Thank you, stay safe, stay healthy.